अलो प्रेंडस मैं इकता आपका अपने चैनल पर स्वागत करती हूँ ऐगी आगी हम गूत ही टेस्टी मूँ में घुल जाने वाले लड़ु की रेसिपी आई हूँ इस लड़ू को आप बहुत ही आसानी से दूद से बना सकते हैं तो चलिए बनाते हैं टेस्टी मुँ में घुल जाने वाले लड़ू तो इसके लिए देखिए मैंने देड केजी मैंने दूद लिया है और दूद को हमको बहुत ही अच्छे से गाढ़ा करना है तो बहुत ही टेस्टी लड़ू बनता है यहाँ पर देखिए मैंने गैस ओन कर दिया है और दूद को हमको गाढ़ा करना है अगर आप इतना जंजट नहीं चाहते हैं तो आप डाइरेक्ट मावा से भी बना सकते हैं तो मैं यहाँ पर होमेट मावा बनाऊंगी बहुत ही इज़ी है हमेट मावा बनाना उससे पहले भी मैंने कई रेसिपी डाली है मावा की तो आप जरूर देखिएगा यहाँ पर देखिए दूद काफी अच्छे से बॉयल हो रहा है और यह जो इसकी मलाई है किनारे लगने लगता है तो आपको इसको लगातार किनारे चलाते रहना है तो बस देखिए हमको इसको आपको दिख रहा होगा कि दूद काफी जल के गाढ़ा हो चुका है तो बहुत ही तेस्टी यह मूं में घुल जाने वाली मिठाई बनती है तो बस देखिए हमने इस तरह से इसको लगातार चलाते हुए इसको हमको गाढ़ा कर लेना है तो गैस का फ्लेम आपको हाई नहीं रखना है क्योंकि हाई रखेंगे तो यह नीचे से जल जाएगा तो मीडियम फ्लेम में देखिए इस तरह की रबडी टाइप में तयार हो चुकी है यह देखिए यह रबडी एकदम तयार हो चुकी है गाढ़ा हो चुका है इसमें मैंने इलैची पॉडर डाल दिया है तो यह देखिए इलैची पॉडर डाल दिया है और मीडियम फिल्म में हम इसको लगाता चलाते हुए और गाड़ा करेंगे बहुत ही टेस्टी बनती है तो दूद की रबड़ी भी खाई होगी तो एक बार आप इस तरह से दूद की मिठाई खाईए अब आपको दिख रहा होगा ये दानेदार जो मावा है अब आपको पास से हम दिखा रहे हैं एक दानेदार मावा बनेगा तो बस इसको हमको थोड़ा सा और इसका कलर चेंज हो जाने तक मतलब गाड़ा करना है और एक चीशका आपको ध्यान रखना है कि हाई फ्लेम में आपको नहीं पकाना है लो फ्लेम में पकाना है और इक किनारे जो मलाई आपकी जमती है इसको लगातार आप चलाते हुए छोड़ाती भरेगे तो इस तरह से हम इसको एकदम गाढ़ा मावा बनाएंगे बहुत ही इसका हलका सा कलर आपको दीख रहा होगा हलका सा चेंज हो चुका है और यह देखे यह इसका कलर हलका सा चेंज हो चुका है और यह इस तरह से मावा अब आपको लग रहा होगा कि यह मावा बन रहा है तो यहाँ पर गैस का फ्लेम आप थोड़ा सा लो कर दीजे और लो करक आप उसको थोड़ा सा सुखाएंगे तो बस इस से आपको दिख रहा होगा अब इसका color आपको दिख रहा होगा थोड़ा सा change हो चुका है यानि perfect मावा बन चुका है और gas का flame हम बंद कर देंगे फिर भी इसको लगातार हम चलाते रहेंगे ताकि जो सारी किनारे ये मलाई लगी है मावा लगा है वो छुट जाए और हमने देखिए गैस का फ्लेम बंद कर दिया है और इसको हम लगातार चलाते रहेंगे बस देखिए गैस का फ्लेम बंद कर दिया है और इसको हम चला रहे हैं तो देखिए इस तरह से परफेक्ट मावा बनके रेडी हो चुका है इस मावा को मैंने एक प्लेट में निकाल लिया है और अब हम इसको एक बड़े थाली में निकाल लेंगे और इसमें हम साथ में भुना हुआ सूजी एट कर लिये हैं तो यह देखिए मैंने इसमें सूजी अब हम इसमें ड्राइफूट एट करेंगे तो ध्रzar गद्राइफूट को हमने थोड़ा सा पतला पतला कट कर लिया है ऐसे मिक्स कर लिया है इसमें अच्छें और राडी में भूल जाने हालेव्य बनते हैं अगर एक तम आप पूरा मावा का बनाएंगे तो आतना आइट करेंगे , आद प्रगत के लिदे नियुक्स तेया है मैं अच्छी करेंगे मृत टेस्टी आप उनार्य बन बैद जरूर मिखेजुआ में अच्छी चीनि को करेंगे चीनी मावा और थोड़ा सा नारियल का भूरा है ड्राइपूट है बस हम इसको बहुत ही अच्छे से मिक्स कर देंगे यहां पर देखिए मैं थोड़ा सा और इसमें ड्राइपूट यह नारियल और किसमिस है थोड़ा सा और एड़ कर रही हूँ इससे और भी टेस्टी बंनता है तो बस देखिए इसको हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है इसमें थोड़ा सा दूड़ डाल दिया है अब इस तरह का हम परफेक्ट लड़ू बनानेंगे बहुत ही टेस्टीक मुह में घुल जाने वाली यह मावा के लड्डू बनते हैं तो यह देखिए एक तम साफ्ट मुह में घुल जाने वाले लड्डू बनके रेडी हो चुके हैं तो अगर आप इसमें थोड़ा भी दूद नहीं डालना चाते तो आप मन डालिए तो बस दूट के डाले थे और यह देखिए तम दूट डालने से एक तो यह मतब सॉफ्ट डूग हो जाता है हलका सा और यह पर्फेक्ट लड्डू बन जाता है एक दूसरा भी मैं लड्डू आपको बना के दिखा रहे हैं इस तरह से आप दूसरा लड्डू बना लेजिए पटा मावा के आपने बहुत चीज खाए होंगे तो एक बार आप इस तरह से मावा के लड्डू बनाईए एक तो मुह में बूल जाने वाले बनते हैं और यह बहुत ही तेस्टी होते हैं तो आई होप कि आपको मावा के लड्डू जरू पसंद आए होंगे अगर वीडियो अच् सेयर सब्सक्राइब करना मत बले रहें थैंक यू